लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण का मतदान 1 जून को होना है, जिसको लेकर आज से चुनावी प्रचार का शोर थम गया है और अब सीधा 1 जून को वोटिंग के बाद आखिरी चरण के प्रत्याशियों की किस्मत EVM में कैद हो जाएगी। फिर सीधा 4 जून को नतीजे, तब जाकर पता चलेगा कि किसके पिटारे में क्या निकला। यूपी में 7वें चरण में 13 लोकसभा सीटों पर मतदान होगा, जिसके लिए 144 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। आखिरी चरण के मतदान में पीएम मोदी, cm yogi से लेकर कई दिग्गजों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। पीएम वाराणसी सीट से मैदान में हैं तो गोरखपुर सीट cm yogi की कर्मभूमि रही है, जहां से योगी खुद 5 बार सांसद रहे और इस बार रवि किशन BJP प्रत्याशी हैं। 7वें चरण में 144 प्रत्याशियों में से 134 पुरुष प्रत्याशी हैं तो 10 महिला प्रत्याशी अपना भाग्य आजमा रही हैं। इन 13 लोकसभा सीटों में से 11 सीटें सामान्य श्रेणी की हैं और 2 सीट आरक्षित है। 7वें चरण में जिन लोकसभा सीटों पर चुनाव है वो सीटें हैं महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, बांसगांव, घोसी, सलेमपुर, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज शामिल है। इस बार यहाँ की कई सीटों पर कांटे की टक्कर है तो कई सीटों पर दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। BJP के सामने अपनी सीटों को सुरक्षित बनाए रखने की चुनौती है तो विपक्ष के सामने अपनी सीटें बढ़ाने की। लेकिन इसमें अब कौन कामयाब हो पाता है, इसका फैसला तो 4 जून को ही होगा। वहीं आखिरी चरण के मतदान को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने बढ़ चढ़कर लोगों से वोट करने की अपील की है। यूपी में इन दिनों भीषण गर्मी पड़ रही है, जिसको लेकर चुनाव आयोग आखिरी चरण में मतदान में 1 जून को पोलिंग बूथों पर ठंडा पानी, महिला पुरुष के लिए शौचालय, दिव्यांग और वृद्धजनों के लिए व्हीलचेयर और कुर्सियों की व्यवस्था रखेगी। इसके साथ ही पोलिंग स्टेशन परिसर में मतदाताओं की कतार तक छाया के इंतजाम किए जाएंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।